तो सबसे पहले हम बात करेंगे जियो फाइनेंशियल सर्विस लिमिटेड के बारे में। सो जियो फाइनेंशियल की बात करें तो आज के दिन इन स्टॉक में लगभग हमें दो से लेके दो सौ दो परसेंट की तेजी देखने को मिला। बाकी पिछले एक मंथ के देखो तो स्टॉक वैसे अच्छा कर ही रहा था, मतलब ट्वेंटी सिक्स से लेकर ट्वेंटी सेवन परसेंट की तेजी। और मैक्सिमम परफॉर्मेंस को भी देखोगे तो पहले एक तेजी लिस्ट होने के बाद फिर एक बहुत बड़ी गिरावट, फिर अगेन जो स्टॉक ने कमबैक दिखाया वो एक कमाल की हमें तेजी, और जो नेट तेजी बना है वो लगभग फोर्टी सिक्स परसेंट के आसपास। सो जियो फाइनेंशियल लिमिटेड की बात करें तो आज के दिन इस कंपनी में एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल गया और अगर हम उस न्यूज़ की बात करें तो इंडेक्स में एंट्री, तो आप देख सकते हो कि ये जो जियो फाइनेंशियल सर्विस कंपनी है वो आने वाले टाइम में आपको ने-, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में भी आपको एंटर करते हुए देखने को मिल सकता है, उनको जगह मिलती हुई देखने को, मतलब ऐड किया जा सकता है, चाहो तो आप ऐसे ही बोल सकते हो, जिनके चलते स्टॉक में आज के दिन हमें तीन परसेंट तेजी देखने को मिला। और इसके चलते लगभग लगभग रफली नाइन्टी मिलियन तक इनफ्लो इस कंपनी में आपको आते हुए देखने को मिल सकता है। तो ऑब्वियसली ये न्यूज़ कैसा है, ऑब्वियसली दोस्तों किसी भी इंडेक्स में खास करके निफ्टी फिफ्टी और निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी, अगर ऐसे इंडेक्स में किसी कंपनी को जगह मिलता है तो उनमें इनफ्लो आता है। इनफ्लो आने आता है मतलब वो उस स्टॉक के लिए या फिर उस कंपनी के लिए शॉर्ट टाइम के साथ साथ लॉन्ग टाइम के लिए वो पॉजिटिव हिसाब से आप कंसिडर करके चल सकते हो। तो अगर हम इस न्यूज़ की बात करें जियो फाइनेंस सर्विस के लिए एक अच्छी न्यूज़ है। तो क्या इस न्यूज़ के लिए स्टॉक में फ्रेश बाय करना चाहिए? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं दोस्तों। ये जो कंपनी अभी तक इसके बिजनेस स्टार्ट भी नहीं हुआ, सिर्फ एक ही नाम जो इनके पेरेंट कंपनी अगर हम बात करें रिलायंस इंडस्ट्री, एक बहुत बड़ा नाम है, जिनके चलते इनको मार्केट कैप्चर करने के लिए फिर अपने बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए, ग्रो करने के लिए ज़्यादा प्रॉब्लम तो होगा नहीं, क्योंकि इनके पास बहुत ज़्यादा कस्टमर बेस है हर एक चीज़ों से, चाहे जियो रिटेल, रिटेल से बात करें, चाहे जियो डिजिटल, डिजिटल से बात करें तो बहुत ही फैला हुआ उसका बिजनेस है, तो ईजिली वो अच्छे खासे अपने बिजनेस को ग्रो करवा सकता है। बट कंसिस्टेंसी देखना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कोई फ्रेश बाइंग करने के बारे में सोच रहे हैं तो आप इस प्राइस को देख रहे हो, बट प्राइस के साथ साथ मार्केट कैप को भी देखना चाहिए। दो लाख करोड़ के मार्केट कैप है, तो अगर आप ये सोच रहे हो कि हर साल डबल करके आपको देगा तो उसका उम्मीद थोड़ा कम ही रखो। देने के लिए आपको दे भी सकता है दो साल में डबल, तीन साल में डबल, बट उम्मीद करो कि तीन साल में, साढ़े तीन साल में तो इतना वो कुछ, कुछ सालों तक वो दे सकता है। उसके बाद अगर वो यहाँ से अगर वो डबल हो भी जाता है तो उसके बाद उसका मार्केट कैप बनेगा दोस्तों चार लाख करोड़ के, जो कि एक बहुत बड़े ब्लू चिप कंपनी है। तो उसके बाद उनकी जो ग्रोथ रहता है वो बहुत ही नॉर्मल रहता है। तो इसीलिए अगर आप बहुत बड़े पैसे लगाने, लगाने के बारे में सोच रहे हो और फिर बहुत बड़े रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहे हो कि अभी अभी लिस्टिंग हुआ और तीन सौ का प्राइस है, ये तो तीन हज़ार की ईजिली पहुंच जाएगा, बट आपको प्राइस के हिसाब से नहीं देखना है, मार्केट को भी, मार्केट कैप को भी देख के आपको चलना चाहिए, क्योंकि एक ब्लू चिप कंपनी है तो आपको हर साल डबल तो ये बिल्कुल भी देने वाले नहीं है। तो उस प्रकार के हिसाब से मतलब उस चीज़ को नोट करके भी आप इसमें अपना डिसीजन ले सकते हो। कंपनी बहुत कमाल की है, जिनको रिलायंस के स्टॉक है उसके चलते इनको मिला होगा, वो तो कमाल के, वो तो बिंदास बने रहेंगे। अगर आपको एंट्री लेनी है तो बस इतना कहना चाहूँगा, इसके बिजनेस अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ तो स्टॉक को बहुत बड़े अगर आप रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहे हो तो उसके लिए टाइम लगेगा। अगर आप उस टाइम देने के रेडी हो तो डेफिनेटली आप ऐसे लेवल पर भी चाहो तो थोड़ा बहुत छोटा मोटा इन्वेस्टमेंट करके भी आप चल सकते हो।
अगला स्टॉक की बात करें तो सोना कॉमस्टार लिमिटेड, आज के दिन फिर इन स्टॉक ने एक शानदार तेजी दिखा है, चार साढ़े चार परसेंट के। शुरुआत में तेजी सात सौ के ऊपर गए थे, बट आपको पता है कि बाजार है छोटा मोटा में प्रॉफिट की बुकिंग देखने को मिल जाते हैं। बाकी पिछले पाँच दिन की बात करें तो दस परसेंट की तेजी, एक मंथ की बात करें तो ग्यारह साढ़े गए, बट एक्चुअल जो तेजी आया था वो इस लेवल से आया था और उसके पीछे का रीजन था कि कंपनी में एक बहुत ही कमाल की न्यूज़ आया था, तब से लेकर अभी तक स्टॉक में एक अच्छे मोमेंटम बना और वो न्यूज़ भी आपको पता है कि कंपनी ने इतने बार पीएलआई स्कीम के लिए अप्लाई किया था, बट फाइनली जाके वो उनको पीएलआई स्कीम का सर्टिफिकेट हमें मिलते हुए देखने को मिला। बट इससे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि भाई फर्स्ट मतलब बहुत सारे ऑटो कंपोनेंट बनाने वाली कंपनी ने अप्लाई तो ज़रूर किया होगा, फाइल तो ज़रूर भेजा होगा, बट फर्स्ट ऐसे ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरर कंपनी है सोना कॉमस्टार जिनको ये पहली बार ये ऑटो पीएलआई स्कीम का सर्टिफिकेट मिला। तो बाकी अगर आपके पास कोई और भी दूसरा ऑटो इंसुलेट वाली कंपनी है साथ से उनमें भी आपको आने वाले टाइम में इस प्रकार के अनाउंसमेंट देखने को मिल सकता है। तो बहुत बड़ा दोस्तों इनके चलते आने वाले टाइम में इनको बहुत अच्छा खासा बेनिफिट होगा, मतलब जितने ज़्यादा ये प्रोडक्शन करेंगे उतनी ज़्यादा कंपनी को इस पीएलआई स्कीम का फ़ायदा मिलते देखने को मिल जाएगा। और इस न्यूज़ ने सिर्फ ऐसे नहीं कि स्टॉक में तेजी लाया, और एक इंपॉर्टेंट चीज़ भी बनाया इसके मोमेंटम, जो मोमेंटम यहाँ से बार बार आने के बाद जो गिरावट दिखा था, आज इसने फाइनली मतलब इस न्यूज़ के बाद स्टॉक में एक अच्छे मोमेंटम बना हुआ है, खास करके उनके लिए जिन्होंने गलती से स्टॉक को टॉप पे 840 पे बाय किया। तो शायद से अगर इसने 700 को ब्रेक करने आज के दिन ब्रेक किया था, सस्टेन नहीं कर पाए, कोई बात नहीं, दोबारा कोशिश करेगा, तीसरी बार चौथी बार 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 कोशिश जरूर करेगा, क्योंकि कंपनी अच्छा आज नहीं तो कल ये डेफिनेटली 700 के 800 के हज़ार भी आपको ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। तो कंपनी की शुरुआत दोस्तों अभी अभी हुआ, तो अगर आपने गलती से बाय किया तो अभी भी देखा जाए ना स्टॉक हायर वैल्यूएशन पे इतना गिरने के बाद भी, जब यहाँ पे भी था तो तब भी हायर वैल्यूएशन पे था, आज भी देखोगे थोड़ा हायर वैल्यूएशन पे है। बट अगर हम फ्यूचर की बात करें तो फ्यूचर में डेफिनेटली स्टॉक मतलब कंपनी इस चीज़ को ज़रूर मैनेज कर लेंगे। तो अच्छी कंपनी है। और सबसे इंपॉर्टेंट सेक्टर जो ऑटो इंसुलेट वाले सेक्टर में काम करता है उनमें कोई लीडिंग प्लेयर है ही नहीं, सबके सब एक मिड कैप साइज की है। तो इसमें बहुत स्कोप आना बाकी है। अगर ऑटो इंडस्ट्री ग्रो करेगा, जो कि फ्यूचर में डेफिनेटली ग्रो करेगा, चाहे इलेक्ट्रिक व्हीकल हो, चाहे डीजल हो, चाहे पेट्रोल में गाड़ी क्यों ना हो, तो ऑब्वियसली गाड़ी के अंदर पार्ट बनाने वाली कंपनी, मतलब जो पार्ट बनाने जो पार्ट बनाए जाते हैं वो काम करने वाली ये कंपनी है, तो ये कंपनी डेफिनेटली ग्रो करने वाले हैं, मतलब पूरे सेक्टर ही ग्रो करने वाले हैं। और सरकार अगर ऐसे ही इनको सब्सिडी देता रहा, स्कीम वगैरह प्रोवाइड करता रहा, तो ये कंपनी और भी कमाल की ग्रोथ दिखा सकती है। तो अच्छी कंपनी अगर टॉप पे बाय किया तो अभी तक होल्ड करे हो तो अभी तो आपके दिन शायद से आ रहे हैं, तो डेफिनेटली आपके लेवल तक भी कुछ ही दिनों में आते हुए देखने को मिल सकता है। किसी को एंट्री लेनी है तो ऐसे ये, ये न्यूज़ के चलते भाग रहे हैं दोस्तों, तो ऐसे न्यूज़ के चलते बाय मत करो। अगर आपको जाना है तो पहले डिटेल में स्टडी कर लो, उसके बाद क्यू फोर के नंबर तक देख लेना। अगर नंबर वाकई बहुत अच्छे आते हैं, इंप्रेसिव, तो चाहो तो आप थोड़ा सा इंस्टॉलमेंट से या फिर अपना फ्रेश लेने के बारे में विचार कर सकते हो। अगला स्टॉक की बात करें दोस्तों तो डिक्सन टेक्नोलॉजी लिमिटेड। अगर हम डिक्सन टेक की बात करें तो मतलब दो चार दिन गिरावट के बाद आज के दिन हमें छोटा मोटा तो ये देखने को मिला 101% के बीच में एक तेजी भी आया था, बस उस तेजी को सस्टेन नहीं कर पाए। उसके पीछे का रीजन है कि एक प्रेशर, मतलब जब जब स्टॉक में तेजी आता है तो एक प्रेशर आ जाता है इन स्टॉक में जो प्रेशर हमने पिछले दो दिनों में देखा, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, और उसके पीछे का रीजन है कि बहुत बड़े ब्रोकरेज हाउस का डाउनग्रेड टारगेट, और वो है दोस्तों जेफरीज। तो जेफरीज ने आपने देखा कि दो दिन पहले इन स्टॉक को जो टारगेट दिया, हाँ टारगेट चलो ठीक है, पहले वो साढ़े छः हज़ार के दिए थे, अब उसको कट करके उन्होंने छः हज़ार के नीचे कर दिया, ऑलमोस्ट और भी बारह पंद्रह परसेंट के डाउन। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ जो टारगेट उन्होंने दिया वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट पे दिया, वैल्यूएशन। स्टॉक की जो वैल्यूएशन है वो बहुत ही ज़्यादा उनको लगता है। और वाकई मैं भी आपको बोल चुका हूँ कि अगर हम डिक्सॉन की बात करें खास करके और kpitt, इन दोनों का एक ही प्रॉब्लम है कि इनके वैल्यूएशन स्टॉक टॉप पे ज़रूर है और नंबर आने के बाद भी स्टॉक ने और टॉप बनाया ऑल टाइम हाई पे। हाल ही में डिक्सॉन ने भी ऑल टाइम हाई बनाए थे सेवन थाउजेंड को ब्रेक करने के बाद। इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वैल्यूएशन भाई आप कब तक मेंटेन करोगे, अदरवाइज इस प्रकार के कोई और भी अगर ब्रोकरेज हाउस, बड़े ब्रोकरेज हाउस अगर डाउनग्रेड कर दे वैल्यूएशन के चलते तो डिक्सॉन में और भी गिरावट आ सकते हैं। और उसी के साथ साथ आज के दिन और कुछ ब्रोकरेज हाउस की ये मानना है कि स्टॉक का वैल्यूएशन वाकई ज़्यादा है, तो इसके लिए तो स्टॉक को एक साल के लिए डाउनग्रेड कर दिया कि आप चाहो तो स्टॉक को सेल करके चल सकते हो इसी करंट प्राइस पे, और स्टॉक आने वाले टाइम में आपको और भी फर्दर ट्वेंटी परसेंट की गिरावट दिखा सकता है। तो कि इससे पैनिक करनी चाहिए। देखो मैं बहुत पहले आपको बोल चुका हूँ, कोई भी ब्रोकरेज हाउस अगर किसी भी स्टॉक को, सिर्फ डेक्सॉन नहीं, कोई भी स्टॉक को अगर डाउनग्रेड, अपग्रेड या डाउनग्रेड टारगेट देता है तो उसका आपको ब्लाइंडली मतलब ट्रस्ट या डिसीजन तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ये मैंने आपको दो ब्रोकरेज हाउस का डेटा दिखाया जिन्होंने डाउनग्रेड किया, किसी ने दस परसेंट, किसी ने बीस परसेंट। अगर आप और दूसरे ब्रोकरेज, ब्रोकरेज हाउस को देखोगे, उन्होंने भी ट्रेडिंग के हिसाब से बाइंग करने का रिकमेंड किया संजीव वसीम ने कि स्टॉक आने वाले टाइम में आपको दस हज़ार को भी क्रॉस करते हुए देखने को मिल जाएगा, जो कि डिफरेंटली करेगा। तो आप किसको मानोगे, इन दोनों को फिर इनको? तो दोस्तों ये इनके हिसाब से वो अपना एनालिसिस प्रेस करता है। अब जो लोग इनके रिपोर्ट को फॉलो करते हैं, मानते हैं, उनको फ़ायदा होता है इस रिपोर्ट के चलते, वो अपना स्टेक बेच के फिर थोड़ा बहुत हमें हैमर स्टॉक को करने की कोशिश करें। बट एज अ इन्वेस्टर आपके पास है डिक्सन टेक्नोलॉजी, अच्छी कंपनी, ऐसी रिपोर्ट के चलते लॉन्ग टाइम हिसाब से आपको कोई भी पैनिक करने की जरूरत नहीं है। बट जैसे कहा कि इसका सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि भाई वैल्यूएशन, मतलब एक एक साल में एक सौ वन ट्वेंटी फाइव परसेंट रिटर्न और पाँच साल में चौदह सौ चौदह। अब कोई स्टॉक आपको इतना प्रॉफिट बना के देगा, और जब स्टॉक टॉप पे होते हैं ना तब और भी दिक्कत आ जाते हैं कि यार ये तो वैल्यूएशन ज़्यादा है, और टॉप पे ज़्यादा ये चीज़ें लाया जाता है कि वैल्यूएशन ज़्यादा है वो है। अब जो मानते हैं वो प्रॉफिट बुकिंग करता है, जो नहीं मानते वो बने रहते हैं। तो बिजनेस भाई देखो बिजनेस अच्छे है ना, तो मान लो रिपोर्ट आने के चलते स्टॉक दस परसेंट मान लो छः हज़ार के नीचे आ भी जाता है। इससे पहले कि छः हज़ार के तीन हज़ार के नीचे आया था, छः हज़ार दो सौ के स्टॉक सीधा तीन हज़ार के नीचे कितना गिरा था स्टॉक। तो मतलब ये चीज़ें चलते रहते हैं, बट अच्छी कंपनी होगा ना तो देख रहे हो कम बैक कितना सॉलिड है, छः महीने में स्टॉक ने डबल कर दिया पैसा। तो ऐसे ही चलते, बस इतना कह चुका हूँ, अगर गिरावट होता भी है और बस उस रीज़न के चलते, कोई और रीज़न ना आते तो कोई चाहे तो उस गिरावट का फ़ायदा उठाने के बारे में विचार कर सकते हो। कंपनी एक मिड कैप साइज है तो वोलेटाइल तो रहेगा रहेगा, क्योंकि जो स्टॉक आपको चौदह सौ परसेंट पाँच साल में बना के देगा तो गिरावट तो चौदह परसेंट नहीं दिखाएगा, गिरावट भी आपको थोड़ा बड़े गिरावट ही दिखाते हुए देखने को मिलेगा। बट इसके विजन इतने कमाल के हैं ना, मतलब जिस प्रकार के एग्रेसिवली कंपनी अपना काम किए जा रहे हैं, चाहे वो हाल ही में कंपनी ने एक न्यू फैक्ट्री लॉन्च किया हो कॉम्पाल स्मार्ट के साथ फॉर मोबाइल मैन्युफैक्चर पर्पस, उसी के साथ साथ जो और एक कुछ दिन पहले और एक न्यूज़ आया था, जो जो बीबी के ग्रुप है उनके साथ जो जॉइन हैंड किया था for same manufacture of phone. तो जब जब इस प्रकार की न्यूज़ निकल के आएगा मोबाइल फ़ोन से रिलेटेड, तो ये कंपनी को, इस स्टॉक को भी, मतलब इस कंपनी को बहुत अच्छा खासा बेनिफिट भी आपको मिलते हुए देखने को मिलेगा short time versus long time के हिसाब से भी। तो कंपनी बहुत अच्छा काम कर रहा है। बस आपको मैं इतना ही कहना चाहूँगा, अच्छी कंपनी आप इसमें डेफिनेटली बने रह सकते हो। हाँ, एंट्री लेना है तो स्टॉक टॉप पे, और वाकई इसके हंड्रेड के ऊपर पी है, पूरा इंडस्ट्री वैल्यूएशन ज़्यादा है, बट अभी अगर बाय करने के बारे में सोच रहे हो तो प्लीज़ रुक जाओ। जब यहाँ पे कवर किया था, अगर आपने बाय नहीं किया तो अभी बाय मत करो। आपको बाजार हमेशा मौका देता है, हमेशा मतलब हमेशा। सेम चीज़ें मैंने एंजल में कहा था कि यार तीन हज़ार पे, तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार पे क्यों बाय कर रहे हो, आपको कुछ दिन बाद वो आपको अच्छी डिस्काउंट देने वाले, तो थोड़ा पेशेंस दिखा दो। ये स्टॉक शायद से आपको कोई और न्यूज़ के चलते, मान लो क्वार्टर फोर के नंबर खराब आते हैं, मान लो मैनेजमेंट के गाइडेंस खराब आते हैं नंबर के बाद, तो यही स्टॉक आपको आज जो जिस स्टॉक को आप साढ़े छः हज़ार के ऊपर खरीदने के लिए रेडी हो, ये स्टॉक आपको साढ़े पाँच हज़ार रुपये भी मिल सकता है। मैं शॉर्ट टाइम के हिसाब से बात कर रहा हूँ, अदरवाइज लॉन्ग टाइम में इतना पोटेंशियल है कि ये स्टॉक फिर से बीस हज़ार बीस हज़ार भी जाते हुए आपको फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। अच्छी कंपनी, पोटेंशियल तो बहुत कमाल के है, तो अगर आपके पास आप इसमें डेफिनेटली बने रह सकते हो। आखिरी स्टॉक की बात करें तो कैनरा बैंक लिमिटेड, अगर हम आज के दिन की भी बात करें तो एक से लेकर डेढ़ परसेंट का हमें तेजी देखने, पिछले एक मंथ में फिफ्टीन से लेकर सिक्सटीन परसेंट, सिक्स मंथ की बात करें सेवेंटी फोर परसेंट और साल भर में नाइन्टी थ्री परसेंट। और ये जो तेजी स्टॉक में बना है उसके पीछे का और एक रीज़न है कि हाल ही में छब्बीस फेब को इन्होंने एक मीटिंग रखे थे जिनमें वो अनाउंसमेंट कर सक मतलब करने वाले थे कि कुछ स्प्लिट जैसे एक्टिविटी दे सकता है। तो वाकई जितना उन्होंने अनाउंसमेंट किया था दे दिया वन टू फाइव का स्प्लिट, जिसके चलते स्टॉक में और भी एक पॉजिटिव मोमेंटम बन रहा है। तो अच्छी बात है जिनके पास है उनके लिए, अगर आपके पास है नहीं तो इसके चलते फ्रेश बाय मत करो, अच्छे स्टॉक से रहोगे ना तो वो भी स्टॉक ऑफ फ्यूचर में इस प्रकार का ऑपरेशन ज़रूर देते हुए देखने को मिल सकता है।